नमस्कार, टारगेट विद आलोक के 8 PM News Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ विवेक मिश्रा। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर डालते हैं नज़र। भारतीयों के स्वदेश वापसी के लिए वंदे भारत और सेतु समुद्र मिशन शुरू। नौसेना के वारशिप जलस्वा और वारशिप मगर समेत एयर इंडिया के विमान रवाना। असम के सुअरों में अफ्रीकन स्वाइन फीवर का प्रकोप, मानव स्वास्थ्य पर नहीं है कोई नकारात्मक प्रभाव। खड़गे के बाद कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी लोक लेखा समिति के नए अध्यक्ष, लोकसभा में है नेता प्रतिपक्ष। उत्तर पश्चिमी घाटों पर स्थानीय फूलों की उत्पत्ति पर एआरआई पुणे का शोध, संरक्षण में पठारों की भूमिका अहम। और अब आइए खबरों की शुरुआत करते हैं। कोरोना संकट से जारी लॉकडाउन के कारण विदेशों में फंसे भारतीयों के लिए सरकार बड़ा अभियान चलाने जा रही है। इस अभियान के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वंदे भारत और सेतु समुद्र मिशन को हरी झंडी दिया है। हाल ही में भारत सरकार ने कोविड 19 के मद्देनज़र विदेशों में फंसे भारतीयों के वतन वापसी के लिए वंदे भारत मिशन की शुरुआत की है। इसके अंतर्गत सात दिनों में बारह देशों से लगभग पंद्रह हजार भारतीयों के घर वापसी का महाअभियान चलाया जाएगा। इस अभियान का क्रियान्वयन सात मई से प्रारंभ होगा, जिसमें चौंसठ स्पेशल फ्लाइट के जरिए America, Britain, Bangladesh, Malaysia, Philippines, Singapore, UAE, Saudi Arab, Qatar, Bahrain, Kuwait और ओमान में फंसे भारतीयों के वतन वापसी का रास्ता साफ हो जाएगा। गौरतलब है कि द्वीपीय देश मालदीव में फंसे करीब हजार भारतीयों को वापस लाने का कार्य भारतीय नौसेना के सेतु समुद्र अभियान के तहत प्रारंभ कर दिया गया है। नौसेना के वारशिप जलस्वा और वारशिप मगर अभियान के पहले फेज में मालदीव के माले पोर्ट की ओर रवाना हो गए हैं। मालदीव में मौजूद इंडियन मिशन उन भारतीयों की सूची तैयार कर रहा है जिन्हें वतन वापस लाना है। यात्रा के दौरान मेडिकल सुविधाएँ और सोशल डिस्टेंसिंग जैसी सभी औपचारिकताओं को ध्यान में रखा जाएगा। कोच्चि पहुँचने के बाद पहले इन सभी यात्रियों को 14 दिन के लिए क्वारंटाइन किया जाएगा। हाल ही में केंद्र सरकार ने असम राज्य सरकार को अफ्रीकन स्वाइन फीवर यानी एएसएफ से प्रभावित सुअरों का इलाज कराने की सलाह दी है, क्योंकि एएसएफ के कारण असम में स्थिति गंभीर बनी हुई है। एएसएफ पूर्वी असम में नवंबर-दिसंबर 2019 में अरुणाचल प्रदेश की सीमा से लगे चीन के इलाकों में पाया गया था, जिससे अप्रैल मध्य में सुअरों की मौत शुरू हो गई थी। क्षेत्र के किसानों के पास 20 लाख से अधिक सुअर हैं, जिसमें से 2500 से अधिक सुअरों की मौत एएसएफ की वजह से हो चुकी है।
एएसएफ घरेलू और जंगली सूअरों में होने वाली एक बहुत ही संक्रामक रक्तस्रावी वायरल है। एएसएफ महामारी का संचरण और प्रसार प्रक्रिया जटिल है। इसका संचरण प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष संपर्क से होता है। यह सीधा संपर्क में आने के साथ साथ दूषित सामग्री के उपयोग से भी फैलता है। राहत की खबर यह है कि एएसएफ का प्रसार मानव स्वास्थ्य को प्रभावित नहीं करता है। एएसएफ बीमारी के लक्षण और मृत्यु दर सूअरों की अलग अलग प्रजातियों में अलग अलग देखा गया है, जिसमें प्रमुख लक्षण उच्च बुखार, अवसाद, भूख में कमी, त्वचा में रक्तस्राव, गर्भपात इत्यादि है। वर्तमान में एएसएफ के लिए कोई भी अनुमोदित टीका। आपको बताते चलें कि एएसएफ की खोज 1921 में मॉन्टगोमरी ने केन्या में की थी। अफ्रीका महाद्वीप के बाहर एएसएफ की पहली घटना उन्नीस सौ सत्तावन में पुर्तगाल के लिस्बन के पास देखी गई, जहां पर एएसएफ भयंकर तबाही मचाया। तीन साल बाद 1960 में एएसएफ पुर्तगाल में फिर से प्रकट हुआ और तेजी से पूरे आइबेरियन प्रायद्वीप में फैल गया। बाद में यह महामारी यूरोप और अमेरिकी देशों में फैला, जो मुख्य रूप से दूषित मांस उत्पादों के आंदोलन के कारण हुआ था। भारतीय संसद की ताकतवर मानी जाने वाली लोक लेखा समिति यानी पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन का पद एक परंपरा के तौर पर विपक्ष के पास होता है। इसके मद्देनजर लोकसभा अध्यक्ष ओम प्रकाश बिरला ने कांग्रेस संसदीय दल के नेता अधीर रंजन चौधरी को लोक लेखा समिति का अध्यक्ष बनाया है। इसके पूर्व पीएसी चेयरमैन कांग्रेस पार्टी के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे थे। कांग्रेस ने लोक लेखा समिति के चेयरमैन पद के लिए पश्चिम बंगाल की बहरामपुर सीट से पांचवीं बार सांसद चुने गए अधीर रंजन चौधरी के नाम का प्रस्ताव भेजा था। इसके अलावा बीजेपी सांसद मीनाक्षी लेखी को सार्वजनिक उपक्रम समिति यानी पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी का चेयरमैन और बीजेपी सांसद गिरीश भालचंद्र बापट को प्राक्कलन समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। आपको बता दें कि वर्तमान की सत्रहवीं लोकसभा में कांग्रेस पार्टी नेता प्रतिपक्ष की हैसियत पाने में असमर्थ रही। इसके बाद समस्त विपक्षी पार्टियों से विचार विमर्श के बाद लोक लेखा समिति के चेयरमैन का पद कांग्रेस को देने का फैसला किया गया। इसके अध्यक्ष का नाम लोकसभा का अध्यक्ष तय करता है। यह लेखा समिति भारत सरकार के खर्चों का लेखा परीक्षण करती है। गौरतलब है कि संसद के तमाम कार्यों को विभिन्न समितियों द्वारा निपटाया जाता है, जिसे संसदीय समिति कहा जाता है। ये समितियां दो प्रकार की होती हैं, अस्थायी और तदर्थ समिति। संसद की वित्तीय समिति में प्राक्कलन, लोक लेखा और सरकारी उपक्रम समिति शामिल होती है। भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत पहली बार 1921 में लोक लेखा समिति का गठन किया गया, तब से यह अस्तित्व में बनी हुई है। इसके कुल 22 सदस्यों में से 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से आते हैं। इसके सदस्यों का कार्यकाल एक वर्ष के लिए होता है।
विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के स्वायत्त संस्थान अग्राहकर अनुसंधान संस्थान यानी एआरआई पुणे के वैज्ञानिकों ने उत्तर पश्चिमी घाटों के वनस्पतियों से जुड़े आंकड़े प्रकाशित किए हैं। इस शोध में दावा किया गया है कि उत्तर पूर्वी घाटों के संरक्षण के लिए वनों के अलावा पठारों को भी प्राथमिकता दी जानी चाहिए। डॉक्टर मंदर दातार और डॉक्टर रितेश कुमार चौधरी की अगुवाई वाली एआरआई टीम ने उत्तर पश्चिमी घाटों की गहन जाँच के बाद अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका पायरोटैक्सा में एक पत्र प्रकाशित किया, जिसमें मोनो स्पेसिफिक यानी विशेष पौधों के साथ ही वनस्पतियों की एक सौ इक्यासी स्थानीय प्रजातियों की सूची जारी किया। भारत के पश्चिमी घाट वनस्पतियों से युक्त दुनिया के प्रमुख जैव विविधता स्थलों में से एक है। आपको बताते चलें कि अग्राहकर अनुसंधान संस्थान यानी एआरआई पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। इसकी स्थापना 1946 में Maharashtra association for the cultivation of science यानी एमएसीएस द्वारा किया गया था। इसके संस्थापक पुरुषोत्तम आग्राहकर थे। इसका मुख्य कार्य पशु विज्ञान, माइक्रोबियल विज्ञान और पौधे विज्ञान में अनुसंधान गतिविधियों का संचालन करना है। और अब अंत में आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। कोरोना महामारी के दौर में झारखंड सरकार ने ग्रामीण रोजगार उपलब्ध कराने के उद्देश्य से तीन कार्यक्रमों बिरसा हरित ग्राम योजना, नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना और वीर शहीद पोतो हो खेल विकास योजना का शुभारंभ किया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि ये योजनाएँ राज्य में लौट रहे लाखों मजदूरों को भी रोजगार उपलब्ध कराएगी। कोरोना महामारी के बीच लोगों की सुरक्षा को देखते हुए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ ने 5 मई 2020 को आयुष कवच कोविड ऐप लॉन्च किया है। राज्य के आयुष विभाग द्वारा विकसित यह ऐप आयुर्वेद में मौजूद जड़ी बूटियों और चिकित्सा पद्धति पर आधारित है। योग और आयुर्वेद जैसे प्राकृतिक संसाधनों से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना इसका मुख्य उद्देश्य होगा। हर साल की तरह इस वर्ष भी 5 मई 2020 को विश्व हाथ स्वच्छता दिवस यानी वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे के तौर पर मनाया गया। इस साल यह दिन बेहद खास है क्योंकि आज समूचा विश्व कोविड 19 से लड़ रहा है। इस महामारी में हाथों को बार-बार धोना एक अहम हथियार है। डब्ल्यू एच ओ की इस पहल का इस वर्ष का मुख्य विषय save lives clean your hands है। हाल ही में 5 मई को विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया। Global initiative for the asthma द्वारा इसका आयोजन प्रतिवर्ष मई महीने के प्रथम मंगलवार को किया जाता है। इसकी शुरुआत उन्नीस में बार्सिलोना, स्पेन से हुई थी। अस्थमा फेफड़े से संबंधित एक बीमारी है जिसमें सांस लेना, घबराहट, छाती में जकड़न जैसे प्रमुख लक्षण देखने को मिलते हैं। यह ठीक तो नहीं किया जा सकता, लेकिन इसे नियंत्रित जरूर किया जा सकता है। विश्व अस्थमा दिवस के लिए इस वर्ष की थीम इनफ अस्थमा डेथ्स है। आपको बता दें कि हर साल इसके लिए एक नई थीम चुनी जाती है। कोरोना महामारी की वजह से आज भारत ही नहीं बल्कि समूचे विश्व की अर्थव्यवस्था ठप हो गई है। सी एम आई ई यानी centre for monitoring Indian economy ने हाल में जारी अपने सर्वे रिपोर्ट में कहा कि भारत में बेरोजगारी दर सत्ताईस दशमलव एक फीसदी तक पहुंच गया है। यह दर शहरी क्षेत्रों में अधिक है। गौरतलब है कि सी एम आई ई भारत की व्यापारिक सूचना केंद्र है। इसकी स्थापना 1976 में की गई और इसका मुख्यालय मुंबई में है। वर्तमान में एस ए डावे इसके चेयरमैन हैं। आन्ध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में एलजी पॉलीमर इंडस्ट्री के एक प्लांट में स्टायरीन गैस के रिसाव से आसपास के क्षेत्रों में हड़कंप मच गया है। इस हादसे में अब तक आठ लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 5000 से अधिक लोग बीमार पड़ गए हैं। यह गैस इतना खतरनाक है कि इससे 10 मिनट में मौत हो सकती है। इसका सीधा असर दिमाग और रीढ़ की हड्डी पर होता है। परिणाम ये होता है कि जो जहां है वहीं बेसुध होकर गिर जाता है। कहा तो यह भी जा रहा है कि इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव बच्चों एवं बूढ़ों पर हो रहा है। इस गैस से आंखों में जलन और सीने में दर्द हो रहा है। आसपास के गांवों के लिए सरकार ने निर्देश जारी कर दिया है कि घरों में रहें और मास्क लगाएं। आपको बता दें कि इसी तरह का गैस रिसाव साल उन्नीस सौ चौरासी में 3 दिसंबर को मध्य प्रदेश के भोपाल में हुआ था। भोपाल की यूनियन कार्बाइड कंपनी में मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ। इसे भोपाल त्रासदी के नाम से जाना जाता है। फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।